हेलो एवरीवन, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म Pariksha Plus पर। टीम की ओर से मैं हूं रमन मिश्रा। दोस्तों आज जो है टेन प्लस कोर्सेज के अंतर्गत क्लास टू में मैं आपके लिए लेकर आया हूं हिंदी, क्योंकि आज का शेड्यूल आपका हिंदी का है। जो ग्राम विकास की कक्षाएं मैंने प्रारंभ की थी वो आपको पहले तीन दिन, सप्ताह के पहले तीन दिन आपकी हिंदी की क्लासेज होंगी। उनके बाद जो अगला तीन दिन होगा उसमें ग्राम विकास की क्लासेज होंगी, जिसमें मैंने आपको पहली लेक्चर के बारे में यानी उनके संदर्भ से संबंधित समस्त चीजों के बारे में परिचर्चा कर दी है। तो सारी क्लासेज वहां पर आपको तीन दिनों के बाद मिलेंगी। इन तीन दिनों में यानी सप्ताह के पहले तीन दिनों में हम लोग हिंदी पढ़ेंगे, क्योंकि हम जो शेड्यूल है सारे लोग टेलीग्राम ग्रुप से जुड़कर शेड्यूल जो है अपने फोन में सेव कर ले, ताकि क्लासेज आपको समय समय पर जो मिले वह जो है सूचना पहुंचती रहे। दूसरी बात, जितने ऐसे भी मित्रगण हैं जो तैयारी में अपनी और ज्यादा मजबूती चाहते हैं, धार देना चाह रहे हैं, सारी कक्षाएं सुचारू रूप से प्रारंभ हो चुकी है, तो देर ना करते हुए आप सभी को रजिस्टर कराना है टेन प्लस कोर्सेज के अंतर्गत, क्योंकि जो लेक्चर हम दे रहे हैं उस लेक्चर को आप बड़ी तन्मयता के साथ पढ़िए। और पढ़ने के साथ जो सबसे बेहतर विकल्प ये होता है कि आप किसी भी परीक्षा के लिए अगर तैयारी कर रहे हैं तो उसमें आपके पास एक नोट्स की प्राथमिकता बहुत ही जरूरी होती है। इस वजह से टीम ने आपके सारी चीजों पर जितनी इंक्वायरियां हमें मिली उन्हीं पर हमने जो इस कोर्स को लॉन्च किया टेन प्लस में, इसमें हमने यह भी व्यवस्था दी है कि अगर आप इस विषय वस्तु के बारे में पूरी नोट्स चाहते हैं तो टीम आपको वो उपलब्ध करवा देगी। ठीक है, तो सारे लोग ज्यादा से ज्यादा जो लोग वीडियोस, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन पुश करना है कि जो वीडियो यहां अपलोड की जाए उस वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तत्काल रूप से पहुंच पाए। दूसरी बात, सारे लोग ज्यादा से ज्यादा इस प्रोग्राम के अंतर्गत अपने आप को रजिस्टर कराइए, क्योंकि इसके अंतर्गत हमने सारी वीडियोस तो आपको फ्री उपलब्ध कराने के लिए बोला है, साथ ही साथ हर एक वीडियो की क्विज भी आपको फ्री उपलब्ध होगी। क्विज हमारे Pariksha Plus ऐप पर जो गूगल प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगी, उस Pariksha Plus ऐप से जो है आप क्विज डेली के तौर पर दे सकते हैं। तो सारे लोग क्विज के लिए Pariksha Plus ऐप जो है डाउनलोड करिए। और दूसरी बात रही, जिनको हर एक क्लास की पी डी एफ चाहिए, जैसे मैथ्स हो गया तो मैथ्स में इस समय आलोक सर आपको क्या पढ़ा रहे हैं, इस समय उन्होंने पहले चैप्टर से शुरुआत किया है, तो मैथ्स जो पढ़ाई जाती उसकी पी डी एफ दी जाती, प्रैक्टिस सेट दिए जाते कि उस पर आप लगाइए। रीजनिंग जो पढ़ाई जाती वो जो क्लास में क्वेश्चन करवाए जा रहे कॉन्सेप्चुअल कराए जाएंगे। मतलब कहीं से भी रीजनिंग अगर यूपी ट्रिपल एस सी में है, आप हमने जितने जो है टीम ने इससे पहले पेपर करवाए हैं उन पेपर को उठा के देख ले और लेवल उठा के देख ले, लोअर का सारे टेस्ट हमने फ्री करवाए थे, तो आप प्रश्नों के स्तर को देखें कि टीम आपके लिए कैसे कैसे कार्य करती है। हम हमेशा नया करने का प्रयास करते हैं और आयोग के साथ कदम से कदम मिलाकर चलते हैं, और यही वजह है जिससे टीम Pariksha Plus आज तक आयोग के हर एक प्रश्न पत्रों में खरी उतरी है। तो सारे लोग पीडीएफ के जो है प्राप्त करने के लिए हर एक क्लासेस के सभी लोग रजिस्टर कर लें अपने आप को, ताकि आपको समय रूप से इसकी पीडीएफ मिलती रहे। पीडीएफ में बहुत नाम मात्र का ही शुल्क लगा है, तीन महीने के लिए चार सौ निन्यानवे रुपए, उतना तो आप सभी लोग जानते हैं, एक सौ पचास के अप्रॉक्स जो है आप सारे लोग इससे ज्यादा तो वैसे ही एक बार बैठ के खर्च कर देते हैं। ये एक महीने के लिए है, एक महीने में हम आपको लगभग डेढ़ सौ पीडीएफ उपलब्ध करवाएंगे और हर पीडीएफ लगभग पांच से छह पेज की होगी। तो आप समझ सकते हैं कि वो आपका एक रुपया का दैनिक खर्चा, ठीक है, आपके लिए कितना ज्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा आपकी तैयारी के लिए। लास्ट में हम सभी पीडीएफ का एक संकलन रूप देंगे जिसको जिसको आप कहीं भी प्रिंट करवा सकते हैं। इसलिए प्रोग्राम में अगर आप भाग ले रहे हैं, वीडियोस देख ले देख रहे हैं, तो आप सभी को बिना कुछ सोचे हुए रजिस्टर करना है। आप Pariksha Plus ऐप से सीधा खरीद सकते हैं, इसमें रजिस्टर कर सकते हैं, या उस इस सीधा अगर अन्य चीजें आपको चाहिए, अन्य जानकारियां चाहिए तो दिए गए नंबर्स पर आप कॉल करिए। तीनों नंबर उपलब्ध हैं, आप व्हाट्सएप के माध्यम से, कॉल के माध्यम से जानकारी ले सकते हैं। इस प्रोग्राम के बारे में ज्यादा जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। कोई भी समस्या आपको आ रही है टेस्ट परचेज करने में या जो है इस कोर्स से जुड़ने में, जितने भी हमारे क्रैश कोर्स चलाए जा रहे हैं उनसे जुड़ने में, आप दिए गए नंबरों पर जो है कभी भी जो है संपर्क कर सकते हैं ताकि आपकी समस्या का जो है समाधान टीम के द्वारा किया जा सके। तो चलिए आज के लेक्चर में, आज चूंकि हमारा क्लास टू के टर्म में हमारा जो है हिंदी का लेक्चर है, तो उसी में हम बढ़ते हैं। हिंदी में मैंने आपको पहला टर्म, भैया राज्य सरकार की अगर परीक्षा देनी है तो उसमें मैंने आपको पहले ही दिन समझा दिया था कि अगर आप यूपी ट्रिपल एस सी जैसी परीक्षाओं पर फोकस हैं, ठीक है, यूपी ट्रिपल एस सी जैसी संस्था है, या फिर उत्तर प्रदेश एस आई की जो आपकी परीक्षा अब आने वाली है, ठीक है, या फिर आप राज्य सरकार के लोक सेवा आयोग के द्वारा जो भी अन्य परीक्षाएं कराई जाती हैं जिनमें हिंदी पूछा जाता है, तो आपको क्या करना है, आपको हिंदी की नॉलेज बहुत विधिवत होनी चाहिए, ठीक है, और वो भी हिंदी क्या, हिंदी आपको व्याकरण मालूम होना चाहिए, ठीक है, व्याकरण क्योंकि इसमें बहुत ढंग से पूछता है। तो इन तीनों के लिए मैं आपको कक्षाएं यहां बता जो है पढ़ा रहा हूं। यानी किसी भी परीक्षा में बैठने जाते हो, चाहे आप दूसरे राज्य के हो, अगर उत्तर प्रदेश से सटे राज्य के हैं, आप मध्य प्रदेश एस आई का फॉर्म डालते हैं, आप उत्तराखंड में कोई भी परीक्षा देने जाते हैं, सभी पर यह हिंदी आपकी रामबाण के रूप में कारगर होगी, ठीक है। सिर्फ आप मेरे क्लास लेक्चर्स को देखिए, इसकी नोट्स प्राप्त करिए, ठीक है, सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। उसके बाद आपको करना क्या है, जितने क्विजेस मैं देता हूं क्लास पढ़ाने के बाद उस क्विज को अटेम्प्ट करिए। उसकी जो व्याख्या होती है हर एक क्विज की वो मैं ग्रुप में डालता हूं, इसीलिए हर एक क्विज की भी व्याख्या ग्रुप में डाली जाती है, इसीलिए पीडीएफ का लेना आपका बहुत जरूरी है, ठीक है। तो सारे लोग पीडीएफ सब्सक्रिप्शन लें।
मैंने आपको हिंदी वर्णमाला संपूर्ण चीजें पढ़ा दी हैं, तीन लेक्चर पढ़े हैं भैया, उसको जाकर के आप देख लीजिए। टेन प्लस कोर्स हिंदी नाम से प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट बनी है। हर एक कोर्स, हर इस कोर्स के अंतर्गत हर एक विषय की अलग अलग प्लेलिस्ट बनाई गई है, जिसमें उस विषय से संबंधित आपकी वीडियो होती है। तो हर एक प्लेलिस्ट को खोजना आपका कार्य है, खोजिए, उसमें वीडियोज पड़े हैं उनको पढ़िए, वीडियोज को अच्छे से समझिए, नोट्स प्राप्त करिए क्योंकि नोट्स बहुत जरूरी है। अंत में सारे नोट्स को एक संकलन रूप में पी डी एफ दिया जाएगा, उसको प्रिंट करिए। आज मैं दूसरे चैप्टर की शुरुआत कर रहा हूं और आप देखो, मैंने वर्णों के बारे में आपको बहुत विधिवत पढ़ाया था कि वर्ण क्या होते हैं, वर्णों का योगदान क्या है और वर्णमाला क्या है। जब वर्ण सीख जाएंगे तभी तो हमारे, जब हमारे मुंह से कोई ध्वनि जो है प्रस्फुटित होगी तभी तो शब्दों का निर्माण होगा। शब्दों का निर्माण तभी होगा जब मुंह से ध्वनि का जो है प्रस्फुटन होगा। और प्रस्फुटन होने के बाद, क्योंकि आप जानते हैं जैसे ही कोई बालक पैदा होता है तो बालक का दस मिनट के अंदर मस्तिष्क इतना विकसित हो जाता है कि उस बालक को यह मालूम हो जाता है कि ध्वनि किस तरफ से आ रही है, ठीक है। और बच्चा कुछ दिनों के बाद क्या करता है, कुछ ही देर में वो पहली ध्वनि जो है किसी ना किसी रूप में दे देता है, रोने की ध्वनि में, किसी में कुछ भी होता है, जो कुछ मुंह से उच्चारित होता वो ध्वनि आपकी वर्ण होती है। अब वर्णों का जब मिला जुला क्रम होगा तो उससे शब्द का निर्माण होता है। तो हम शब्दों के निर्माण की ओर पहली श्रेणी में बढ़ते हैं और वह चीज पढ़ने जा रहे हैं कि वर्ण जो आपके होते हैं, जो कुछ मैंने पढ़ाया है, इनकी संधि कैसे होती है, ठीक है। आज आपको पढ़ना है कि वर्णों की संधि कैसे होती है और इसीलिए बहुत व्यापक रूप से मैं आपसे परिचर्चा करने जा रहा हूं, बहुत कंसंट्रेट होकर सुनिएगा। आज मैं आपसे परिचर्चा कर रहा हूं वर्णों की संधि। भैया संधि होता क्या है? संधि का मतलब होता है मेल। आखिर मेल इसको क्यों बोला गया? बहुत मतलब बेसिक लेवल से मैं समझा रहा हूं कि आपने हिंदी वर्णमाला नहीं पढ़ी है तो एकदम व्याकरण के दृष्टिकोण से आपको हिंदी वर्णमाला के समस्त जानकारियां यहां मिल जाएंगी, ठीक है। कहीं भी भटकाव लाने की जरूरत नहीं है, जितनी चीजें मैं पढ़ा दूं उतना आप पढ़ लीजिए। UPSSSC की किसी परीक्षा में, उत्तर प्रदेश में किसी परीक्षा में बैठ जाइए, मध्य प्रदेश एस आई की परीक्षा हो, कोई भी परीक्षा हो, आप पेपर उठा के देख लीजिए, इससे बाहर ना तो पूछा है और ना ही पूछेगा। उत्तराखंड राज्य सरकार की कोई परीक्षा आप उठाकर देख लीजिए, जितना मैंने पढ़ा दिया है उतना आप पढ़ लीजिए। इसके अलावा मैंने आठ सौ जो है हिंदी की प्रश्नों को करवाया है, इन आठ सौ प्रश्नों के वीडियोस पड़े हुए हैं, उनको जाकर देख लीजिए, इससे भी बाहर आपकी हिंदी नहीं होगी। बहुत सारे बच्चों ने जिन्होंने देखा है, तमाम कमेंट के माध्यम से बताया है, फोन करके बताया कि सर बहुत बढ़िया रहा, सारे क्वेश्चन, तैयारी उनकी अच्छी चल रही। तो जितना पढ़ा रहा हूं उसको पढ़िए, इसकी जो है आठ सौ प्रश्नों की वीडियोस को देखिए, ठीक है। और हर एक क्लास की मेरी नोट्स प्राप्त करिए, जितनी भी क्लासेस चलती हैं उन सभी की नोट्स प्राप्त करिए, ये बहुत जरूरी है। तो ध्यान दीजिए, आज हम पढ़ने जा रहे हैं वर्णों की संधि को, यानी मेल को। वर्णों का मेल क्या होता है भैया? मेल वह होता है जब दो वर्णों का आपस में मेल होगा तो उसमें जो ध्वनि में विकार उत्पन्न होता है वह विकार आपकी संधि कहलाता है। दो वर्णों के मेल से उत्पन्न हुआ विकार जो है क्या कहलाता है? मेल कहलाता है, संधि कहलाता है। तो जब दो वर्ण मान लीजिए, ठीक है, हमने जैसे ये दो वर्ण लिए, एक हमने शब्द ले लिया क्या? शिव, और दूसरा शब्द हमने ले लिया आलय। अब ये दो शब्द हो गए। अब आप कहोगे कि गुरुजी आप तो कह रहे थे कि वर्णों का मेल होगा, बात तो सही है भाई, सवाल उठना उठना जो है यहां लाजमी है। अब हम आपको समझा रहे हैं कि आप जो है यहां पर क्यों चीजों को लेंगे, जैसे वर्ण धन आलय हो गया। अब यहां पर समझो भैया कि हमने जो आपसे कहा था कि यहां वर्णों का मेल होगा और यहां आपको शब्द लिखे दिख गए और आपने सवाल हमसे कह दिया कि यहां पर शब्दों का मेल हो रहा है, वर्णों का मेल कैसे बता रहे हो? देखो, शब्दों का जब मेल होगा तो समास का निर्माण होता है और शब्दों का मेल से ही संयोग बनता है। संयोग और समास में अंतर है, वो मैं तब समझाऊंगा जब मैं समास बताऊंगा आपको। इसके बाद वाला जो टर्म होगा, यहां ध्यान दो, शिव है, शिव को उच्चारित करो। मैंने वर्णों में आपको पढ़ाया था कि ये जो शिव शब्द है भैया, यह चार वर्णों से मिलकर बना है, जैसे शाह हो गया, आ हो गया, ई की मात्रा है और उसके बाद वा है, वा पर भी आ की मात्रा है। शिव, देखो इतने वर्णों के मेल से शिव शब्द का निर्माण होता है। तो शिव में अंतिम वर्ण आपका क्या है? आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि शिव में जो अंतिम वर्ण है वह आ है। यहां पर आ है और यहां पर इस दूसरे शब्द का प्रथम वर्ण आपका बड़ा आ है। आ और बड़ा आ का मेल होगा, यहां पर बड़ा आ की मात्रा आएगी और शिवधन आलय मिलके क्या बन जाएगा? शिवालय का निर्माण करेगा। अब आप उच्चारित करिए दोनों ध्वनियों को, यहां आप बोले शिव, यहां बोल रहे आलय, और दोनों का जब मिला रूप मिला तो आप बोलते हो शिवालय। क्या बोलने में परिवर्तन आया? विकार उत्पन्न हुआ? जरूर हुआ, और यही विकार आपका क्या कहलाता? संधि कहलाता है। समझ गए? दो वर्णों के मेल से उत्पन्न हुआ विकार जो है संधि कहलाता है। दूसरा उदाहरण देख लीजिए, जैसे मैंने बोला कि जगत धन ईश, दूसरा उदाहरण मैंने बोला कि जगत धन ईश, ठीक है, जगत धन ईश मैंने बोला।
अब यहां पर मैंने कहा कि इन दोनों का संधि क्या होगा, यहां अंतिम वर्ण आप देख रहे हो ता लिखा हुआ है, ठीक है, यहां हलंत लगा है, मतलब ये इसके बाद में आ का उच्चारण नहीं होगा, और यहां पर बड़ी ई लगा है। इन दोनों का जब मेल होगा तो यह जो आपका शब्द अलग अलग लिखा है, इन दोनों का जब मेल होगा तो मेल के बाद बन जाएगा जगदीश। जगत धन ईश मिलके जगदीश का निर्माण करेगा। अगली बात अगर हम बात करें, तीसरा एक उदाहरण मैं आपके सामने रखूं तो वो उदाहरण कौन सा बनेगा। जैसे मैंने लिखा मनः धन, मैंने लिख दिया हर। अब मनः धन हर, यहां पर अंतिम जो आपको वर्ण मिल रहा वह विसर्ग है और इसका मेल जो है हा से हो रहा। तो इन दोनों शब्दों का जब मेल होगा तो जो शब्द का निर्माण होगा वह शब्द आपका मनोहर कहलाएगा। अब मनः धन हर हमने उच्चारित किया था, यानी मनः यहां बोला, हर का उच्चारण यहां किया, दोनों शब्दों का जब मेल हुआ तो मनोहर का निर्माण हुआ। शब्द को बोलने में, उच्चारण में अलग अलग विकार आपको प्रवृत्तियां देखने को मिलती हैं और यही संस्कृत व्याकरण के मेल के अंतर्गत हम पढ़ते हैं। तो तीन उदाहरणों के माध्यम से आपको समस्त चीजें समझ में आ गई। इन तीनों उदाहरण को मैंने इसलिए बताया क्योंकि जब मैं वर्णमाला आपको पढ़ा रहा था, वर्णमाला में मैंने आपको एक चीज बताई थी कि भैया वर्णमाला में तीन तरह के आपके अलग अलग अक्षर होते हैं। उनमें सबसे पहला मैंने आपको बताया था कि सबसे पहला चीज होता है स्वर, और दूसरा मैंने बताया था कि व्यंजन होता है स्वरों के बाद, और तीसरा जिस प्रकार के बारे में मैंने आपसे चर्चा की थी वह विसर्ग होता है। इसी वजह से संधि के तीन भेद आपके बनते हैं, क्योंकि स्वरों का मेल हमें अलग पढ़ना होता, व्यंजन का मेल अलग पढ़ना होता और विसर्ग का मेल हमें अलग पढ़ना होता है। तो अब हमें बात करनी है कि इन तीनों में अलग इनके इनके प्रकार के बारे में हम पढ़ते हैं। तो अब अच्छे से समझना है कि इन तीनों के प्रकार क्या क्या है, ठीक है। चूंकि मैंने बताया आपको कि हमें सबसे पहले जानना है कि वर्ण के आपके मेल होंगे तो कौन कौन से शब्द आपको स्पष्ट रूप से यहां बनेंगे। अब आप अगली हेडिंग डालिएगा, ठीक है, वो हेडिंग क्या होगी, वो हेडिंग आपकी होने जा रही है संधि के प्रकार, ठीक है। तो अगली हेडिंग में बहुत ही कंसंट्रेट होना है आपको। अब अगले जो है टॉपिक को हम पढ़ने जा रहे हैं, संधि के भेद या संधि के प्रकार। समझ गए, बहुत ही मजा आने वाला है। जितने भी कॉन्सेप्ट आज तक आप किताबों से पढ़ते हैं सीधा, और किताबें आपको समझ में नहीं आती है, बहुत सारी मार्केट में किताबें हैं जिनमें आपके बहुत सारी गलतियां हैं। यहां पर जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं वो हो आपका एक निचोड़ है। इस निचोड़ को आप अपने कर्ण पल्लों को जो है स्वतः स्वतंत्र छोड़ दीजिए और जैसे जैसे मेरे वाच्य आपके कर्ण पल्लों में पड़ते रहेंगे समस्त जानकारियां एक जो आपका मानव मस्तिष्क है ये कंप्यूटर जैसा व्यवहार करेगा और सारे जो है ज्ञान के भंडार आपके मस्तिष्क में भंडारित हो जाएंगे। और कभी भी जब आप परीक्षा में बैठोगे तो वह मेमोरी ओपन हो जाएगी और सारी चीजें फटाफट निकलती चली जाएंगी। इसी वजह से अपने आप को बहुत कंसंट्रेट करना है और यह मान लीजिए कि आप जिस टीम के साथ हैं उस टीम के साथ ही आपका जो है भविष्य एक सुरक्षित हाथों में है। इसीलिए सारी चीजों को, सारे भटकावों को छोड़ दीजिए और टीम के साथ बहुत व्यापक रूप से जुड़ जाइए। ध्यान दीजिए, मैंने क्या बोला कि संधि के, जब संधि आप पढ़ोगे और भेद में आओगे तो वर्णों के तीन भेद होते हैं। इसी वजह से संधि के तीन प्रकार बनते हैं। सबसे पहला प्रकार बताइए, वह है स्वर। दूसरा प्रकार क्या बनेगा? चूंकि हम पढ़ते हैं व्यंजनों को अलग, तो दूसरा प्रकार बन जाता है हमारा व्यंजन। तीसरा प्रकार, चूंकि विसर्ग को अलग किया गया है, विसर्ग में मैंने बहुत व्यापक रूप से आपको समझाया था कि हिंदी वर्णमाला में कभी भी विसर्ग का योगदान नहीं होता है। तो भैया हिंदी वर्णमाला में योगदान नहीं है, हिंदी शब्द में योगदान नहीं, वर्णमाला में तो विसर्ग आता है। तो जब हिंदी शब्दों में कहीं भी इसका स्थान नहीं है तो पढ़ने की हमें जरूरत क्या है? जब भी आप पढ़ोगे हिंदी में शब्द और शब्दों में पढ़ोगे तत्सम, तत्सम में वह शब्द हैं जिनको हमने संस्कृत व्याकरण से सीधा सीधा लिया है। इसीलिए संस्कृत में तो विसर्ग का बहुत ही महान योगदान होता है, लेकिन जब इसकी महत्ता की हम बात करते हैं आपके हिंदी में, हिंदी व्याकरण में, तो यहां पर आपका जो सबसे ज्यादा इसका महत्वपूर्ण भाग होता है वह भाग होता है तत्सम शब्दों में। इसीलिए इस चीज को पढ़ना आपको बहुत जरूरी है। तो संधि के तीन भेद, पहला हो गया स्वर, दूसरा हो गया व्यंजन, तीसरा हो गया विसर्ग। तो तीनों के परिभाषित अगर हम करने के उदाहरण को देखें तो पहली चीज स्वर संधि वह है जिसमें स्वरों का मेल स्वरों से होता है। समान सस्वर वर्णों का मेल जहां पर होता है वहां पर स्वर संधि आती है। समझ गए? समान स्वर जो है सस्वर वर्णों का मेल, इस चीज को बहुत अच्छे से समझिएगा। सस्वर मैंने इसलिए लिखा कि स्वर का मेल स्वर से होगा। समझ गए? बहुत बढ़िया। दूसरा व्यंजन भैया क्या होता है? व्यंजन संधि, जहां पर व्यंजन का मेल स्वर या व्यंजन किसी से भी हो जाए, जहां पर व्यंजनों का मेल स्वर या व्यंजन किसी से हो वहां व्यंजन संधि होती है। मतलब पहला शब्द का जो अंतिम वर्ण है वह व्यंजन होना चाहिए और दूसरे शब्द का जो पहला वर्ण है वो कुछ भी हो हमें उससे फर्क नहीं, बस हमें पहले शब्द के अंतिम वर्ण पर जाना होता है। तीसरा आता है विसर्ग, जहां विसर्ग का मेल किससे स्वर या व्यंजन किसी से हो वहां पर विसर्ग संधि होती है। तीनों के उदाहरण देख लीजिए और सब कुछ आपका यहीं पर क्लियर हो जाएगा। परिभाषा अगर आप नोट कर रहे हैं तो नोट कर सकते हैं, बहुत शॉर्ट जो है उसमें नोट्स बनाइए जैसे मैं पढ़ रहा हूं। बाकी तो नोट्स बनाने में यहां सिर्फ ध्यान से वीडियो को देखो, नोट्स जो हम उपलब्ध करवा रहे हैं उसको जो है अच्छे से पढ़िए, लास्ट में पूरा कंबाइंड पी डी एफ मिलेगा, प्रिंट करा लो। बहुत जल्द हिंदी भी खत्म होने वाली है, तो इसीलिए सारे लोग जल्द से जल्द जो है रजिस्टर करिए इस प्रोग्राम के अंतर्गत। ध्यान दीजिए, स्वर में सबसे पहले चीजें हम देखते हैं। पहला उदाहरण अगर देखें कि भैया स्वर समान सस्वर जो है वर्णों का मेल आपने बताया गुरुजी, तो समान सस्वर वर्णों का मेल कैसे होगा, इसके उदाहरण समझिए भैया। सबसे पहला उदाहरण आपके सामने मैंने वहां समझाया था कि अगर लिखा हो शिवधन आलय, क्या लिखा है? शिवधन आलय, तो इन दोनों का जब आप मेल, यहां पहले वाले में आ लिखा है, पहले शब्द का अंतिम वर्ण आ है कि नहीं है, दूसरा जो शब्द है इसका प्रथम वर्ण बड़ा आ है, और दोनों का मेल करा दो भैया, तो यहां दोनों के मेल के उपरांत आपका बड़ा आ की मात्रा लगेगी, और शिवधन आलय दोनों मिल करके शिवालय शब्द का निर्माण करते हैं, और यहां पर क्या हो गया, स्वर संधि बन गया। समझ गए? दूसरा उदाहरण देखते हैं। दूसरा उदाहरण जैसे आपके सामने लिखा है विद्याधन अर्थी। दूसरा उदाहरण आपके समक्ष क्या लिखा है? विद्याधन अर्थी। अब विद्या में अंतिम वर्ण आपका क्या है भैया? बड़ा है, और जो दूसरा आपका शब्द है इसमें प्रथम वर्ण छोटा है, दोनों का मेल करा दो तो विद्याधन अर्थी मिलके कौन सा शब्द बनेगा? विद्यार्थी बनेगा। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। यहां आपने देखा कि समान स्वरों का मेल समान स्वरों से हो रहा, जब समान स्वर वर्णों का मेल हो रहा तो उनमें जो विकार उत्पन्न हुआ वह स्वर संधि के अंतर्गत आता है। अब हम व्यंजन संधि की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। व्यंजन संधि क्या है? एकदम जो है मदमस्त रहिए, जो है अपने आप को ऐसा इसी लेक्चर में डुबो दीजिए कि आपको जब ऐसा लगे कि हमें आसपास की सुधि नहीं रह गई, तब आप मानो कि आप पढ़ रहे हो। समझ गए? चलो ध्यान दो यहां व्यंजन संधि पर। व्यंजन संधि में सबसे पहला उदाहरण मैंने आपको बताया था कि जैसे अगर लिखा है जगत धन ईस, ध्यान है ना, सबसे पहले उदाहरण में मैंने आपको इस बारे में समझाया था। अब यहां पर पहला वर्ण मैंने व्यंजन संधि की परिभाषा में आपको क्या समझाया कि अगर अगर पहला जो शब्द है उसका अंतिम वर्ण व्यंजन है और दूसरे शब्द का प्रथम वर्ण कुछ भी हो, स्वर या व्यंजन हो, उससे हमें मतलब नहीं है। पहले शब्द का अंतिम वर्ण हमें व्यंजन होना आवश्यक है और यहां पर हमारी आवश्यकता मिल गई तो अब हमें विराम देने की आवश्यकता है। और ता का मेल जब ई के साथ होगा तो ता का मेल जब यहां स्वर के साथ हो रहा तो एक परिवर्तन हो रहा और जगत धन ईस मिलके जगदीश शब्द का निर्माण करते हैं।
समझ गए? जगत धन ईश दोनों मिलके जगदीश शब्द का निर्माण करते, और यह किसका उदाहरण है? यह व्यंजन संधि का उदाहरण है। समझ गए? तीसरा शब्द के बारे में हम समझ लेते कि विसर्ग का उदाहरण तो बताइए गुरुजी। देखिए भैया ध्यान दीजिए, ठीक है। विसर्ग में सबसे पहला, जैसे मैंने बताया था आपको कि मनः लिखा है कहीं पर और इसका मेल हो रहा हर शब्द से। यहां मनः लिखा हुआ है, अंतिम वर्ण क्या है प्रथम शब्द का? विसर्ग है, और इस विसर्ग का मेल हा से हो रहा, क्योंकि मैंने क्या बताया था, याद करो, चाहे स्वर से हो चाहे व्यंजन से हो, लेकिन विसर्ग पहला होना चाहिए। हालांकि इसके नियम बहुत व्यापक हैं, वो सब कुछ पर चर्चा करूंगा एक एक नियमों से। मैंने बताया कि आज तक व्याकरण समझ में नहीं आई है तो व्याकरण इसके बाद आपको कभी भी भूलने की आदत नहीं रहेगी। मैंने जितना कुछ बोल दिया उतना सिर्फ आप अपने मना मस्तिष्क में रखते जाओ संजोकर, ठीक है। ये जैसे मैं बोल रहा हूं वैसे ही परीक्षा में एकदम कंप्यूटर मेमोरी आपका खोल देगा और सारी चीजें वैसे ही आपके सामने दिखती रहेंगी कि ऐसे ऐसे गुरुजी बता रहे थे। समझ गए? तो मनाधन हर क्या होगा? मनोहर बनेगा, क्योंकि यहां पर विसर्ग आपका हटेगा और जो है ओ की मात्रा लग जाती है, तो मनाधन हर मिलके मनोहर का निर्माण करते हैं। ऐसे दूसरा एक उदाहरण है, अगर मैं लिख दूं क्या पर, यहां पर मनाधन ताप, अगर मैंने लिख दिया मनाधन ताप तो इन दोनों का मेल होगा और यह बन जाता है मनस्ताप। समझ गए? अलग अलग मेल जैसे जैसे होता है तो इनके लिए अलग अलग नियम हैं, उन्हीं सब पर पर चर्चा करनी है। तो संधि के उदाहरण आप बहुत व्यापक रूप से समझ गए। सभी के उदाहरण से आपको मैंने समझा दिया कि संधि के तीन भेद बनते हैं, तो तीनों भेदों में आखिर क्यों हमें ऐसा करना पड़ा, उनके पीछे क्या क्या कारण रहे। तो वास्तविकता आपको पूरी एकदम स्पष्ट रूप से परिलक्षित हो गई कि संधि को पढ़ने में वर्णमाला का योगदान है, और वर्णमाला में चूंकि विभेद हैं, तीन अलग अलग विभेद होते हैं, इस वजह से संधि के विभेद हमें अलग करने पड़ते हैं। अब ध्यान करिए फिर से वर्णमाला, और वर्णमाला मैंने आपको कुछ बताया था। क्या बताया था भैया? कि वर्णमाला में जब आप पढ़ोगे तो वर्णमाला में मैंने आपको स्पष्ट रूप से बताया था कि भैया ये स्वर होते हैं और ये जो स्वर हैं इनके अलग अलग प्रकार हैं। वो प्रकार मैंने इस वजह से बताया था, ध्यान करिए, मैंने आपको बताया था कि आधुनिक जो आपकी वर्णमाला है इसमें तीन प्रकार बताए जाते हैं, और वह प्रकार कौन कौन से हैं। पहले प्रकार के तौर पर मैंने चर्चा किया था कि लघु स्वर क्या है, दीर्घ स्वर क्या है, संयुक्त स्वर क्या है। स्वरों में तीन भेद मैंने आपको स्पष्ट रूप से बताया था। अब यहीं पर आप बढ़ जाओ और अगली चीज हम देखते हैं कि सबसे पहली चीज जो मैंने बताई स्वर के अंतर्गत, उसकी परिभाषा में स्वर संधि के भेद क्या क्या है। ठीक है, अगली चीज हम पढ़ने जा रहे हैं स्वर संधि के भेद क्या क्या हैं। आखिर स्वर, जब हमें स्वर अलग अलग मिले तो क्या इनमें विभेद होगा संधियों में? अवश्य होगा।
क्यों होगा? क्योंकि इनके मेल जब आप करोगे तो जो मात्राओं का उच्चारण होता है वह अलग अलग होता है और मात्राओं का उच्चारण शब्दों के निर्माण में बदलाव ला देता है। जाहिर सी बात है भैया, आप आ से लेकर री तक की मात्राओं का उच्चारण करिए, स्वरों का उच्चारण करिए, इनमें अलग अलग मात्राओं का उच्चारण अलग अलग जगहों से होता है और उनसे अलग अलग शब्द हमारे कर्ण पल्लों में सुनाई भी देते हैं। तो इसी पर आगे बढ़ते हैं। देखो भैया, स्वर संधि, सबसे पहले तो आप दिमाग में बनाओ स्वर कितने होते हैं। स्वर होते हैं आ आ, ठीक है। दूसरा क्या होता है? ई ई। तीसरा मैंने क्या बताया? उ और उ। चौथा मैंने क्या बताया? री, ठीक है, या री को सबसे अंत में रखते हैं, चलो यही रख देते हैं। अगला ए और ए, और एक मैंने बताया था ओ और औ। अंक और आहा यहां नहीं लेते, वहां अनुस्वार और विसर्ग वाले हो जाते, उनको मैंने बताया। इतने टाइप के स्वर जो है मैंने आपसे परिचर्चा की थी, ठीक है। अब इसमें देखो, मैंने इन सभी को एक जोड़े के रूप में लिखा है और इन जोड़े के रूप में लिखने के पीछे मेरा लॉजिक क्या है, क्यों ऐसा मैंने लिखा। इसको क्रम दे दो पहला, इसको क्रम दे दो दूसरा। जैसे मैं यहां बता रहा हूं वैसे ही मैंने नोट्स में लिखा है कि आपको कहीं से भी भटकाव की जरूरत ना हो। इसको मैंने नंबर दे दिया पहला, इसको दूसरा, इसको मैंने नंबर दे दिया तीसरा, इसको नंबर दे दिया चौथा, इसको नंबर दे दिया पांचवा और इसको नंबर मैंने दे दिया छठा। मतलब मैंने एक से लेकर छह तक के क्रमांक इन पर जो है दर्ज कर दिए और इन क्रमांक को दर्ज करने के पीछे कोई ना कोई तर्क है और वह तर्क आपको तब समझ में आएगा जब मैं आगे बढ़ूंगा। अभी हमेशा ध्यान रखिएगा कि स्वर संधि के मैंने बताए आपको पांच भेद होते हैं, तो इन पांच भेदों से पहले मैंने स्वर कितने होते हैं उनको लिखा, छह भागों में इनको विभाजित किया है। अब मैं आपको बता रहा हूं स्वर संधियों के भेद के बारे में, ठीक है। फिर इनकी परिभाषा, इनकी हर एक की व्याख्या बहुत स्पष्ट रूप से हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। देखो स्वर संधि के जब हम भेद पढ़ेंगे भैया, तो इसमें चूंकि मैंने बताया था आपको सबसे पहले कि आपके पास दीर्घ वर्ण भी होते हैं, तो सबसे पहले मैं शुरुआत कर रहा हूं। पहली जो भेद होती है वह होती है दीर्घ संधि। पहला जो भेद होता है वह होता है आपका दीर्घ संधि के अंतर्गत। दूसरे भेद के बारे में अगर बात करूं, ठीक है, दीर्घ के बाद आपका कौन सा आएगा बताइए। संधियां तो आपने बहुत कुछ पढ़ा है। हाँ, दूसरी बात, जैसे इसके बारे में अन्य चीजों पर मैं जैसे यहां आपसे परिचर्चा कर रहा हूं, ठीक है, तो मैंने नोट्स में भी सारी चीजें लिख दी हैं, क्या कैसे होता है व्यापक रूप से सब कुछ मैंने लिख दिया है।
जैसा मैंने बोला आपसे कि जिस प्रकार से यहां मैंने आपको बता रहा हूं, पढ़ा रहा हूं, उसी तरीके से मैंने यहां पर व्यापक रूप से नोट्स में भी लिखा है। ये नोट्स जो है जिस अनुसार मैं पढ़ाता हूं उसी अनुसार पूरे बनते हैं, समझ गए? तो इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। अब मैं आपसे परिचर्चा करने जा, चलिए सबसे पहला आपका संधि जो है दीर्घ संधि, जिसके बारे में हमने चर्चा की। देखो दीर्घ संधि किसे बोलते हैं, मैंने दीर्घ स्वरों के बारे में आपको बताया। दीर्घ का मतलब भैया बड़ा, दीर्घ के चार भेद बताए थे, याद है? भूल गए? कोई बात नहीं, हम है ना यहां जितना कुछ भूलोगे वो सब कुछ हम याद दिलाएंगे। देखो जहां पर समान स्वरों का मेल होता है वहां दीर्घ संधि होती है। इसमें दो वर्णों या समान स्वरों के मेल पर मात्रा हमेशा बड़े स्वर की लगती है, समझ गए? हमेशा छोटा लड़ेगा, छोटा भाई बड़ा भाई लड़ेगा तो बड़े भाई ही क्या होंगे, प्रभावशाली होंगे। समाज भी कहेगा अरे नहीं अब बड़े किए हैं तो बड़ा क्या है, सबसे ज्यादा प्रभाव बड़े का ही जाएगा वहां पर। हर लोग बड़े का ही सुनते हैं, लेकिन छोटे दुलारे होते हैं घरों में, ये मत भूलना। चलो ध्यान दो, यहां पर मैंने क्या बोला आपसे कि अगर दो समान स्वरों का मेल हो रहा है कहीं पर और वहां दीर्घ संधि होती है, जहां पर समान मिल जाए, जैसे पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा छठा मैंने डिवाइड किया था, कुछ याद है? देखो क्या मैंने डिवाइड किया था, मैंने लिखा था इसको एक नाम दिया था, दूसरे को क्या नाम दिया था, इसको मैंने दो नाम दिया था, और तीसरे को मैंने क्या नाम दिया था, इसको नाम मैंने तीन दिया था, और इसके बाद इसको चार नाम दिया था, इसको नाम मैंने पांचवा दिया था, और इसको मैंने छठा नाम दिया था। याद है ना? भूल गए तो भूलोगे तो उसके लिए तो हम बैठे ही हैं, हम तो याद दिलाएंगे ही दिलाएंगे, समझ गए? देखो मैंने इसको छह नाम अलग अलग जो है विभाजित किए थे, एक दो तीन चार पांच और छठा। अब जब मैं आपसे बोलता हूं कि भैया दो वर्णों या समान स्वरों का मेल होगा तो मात्रा हमेशा बड़े स्वर की लगेगी, तो मेरा कहने का आशय यह होता है कि जहां आ का मेल बड़ा आ से या बड़ा आ का मेल आ से, या फिर आ का मेल आ से ही हो या बड़ा आ का मेल बड़ा आ से हो, तो वहां पर हमेशा बड़ा आ की मात्रा लगेगी चारों की कंडीशन में। ऐसे हर एक कंडीशन, चार इसके साथ भी, चार इसके साथ भी, इसके साथ तो एक ही बनती है, री का मेल री से, इसके साथ भी चार बन गई, इसके साथ भी चार बन गई, ठीक है। हर एक की कंडीशन चार चार बनती चली जाती है, इसीलिए मैंने हर एक की कंडीशन को यहां अलग करके रख दिया है कि कभी भी आपको भटकाव की स्थिति ना मालूम हो। देखो सबसे पहली चीज मैंने आपके सामने क्या लाई है कि जब आ का मेल आ से हो, ठीक है, देखो जब आ वर्ण का मेल आ वर्ण से होगा तो मात्रा बड़े भाई यहां पर आएंगे। जैसे मैंने लिखा धर्म धन अर्थ, ठीक है, अब यहां पर धर्म में आ की मात्रा छुपी हुई है, धर्म का उच्चारण करो आ की मात्रा आएगी, और अर्थ का उच्चारण करिए, यहां जो है पहला वर्ण आपका आ है, तो आ और आ का मेल हुआ तो दोनों मिलके बड़ा आ की मात्रा बनेगी और धर्म धन अर्थ मिलके धर्मार्थ बन जाएंगे। समझ गए? यहां पर दूसरा उदाहरण देखिए, दूसरा उदाहरण आपके सामने लिखा है क्या कि जैसे लिखा है स्वाधन अर्थी। अब स्वा बोलोगे अंतिम वर्ण क्या है? आ है, और अर्थी में अंतिम जो है प्रथम वर्ण आपका क्या है? आ है, और दोनों का मेल हुआ तो क्या बना? स्वार्थी बन गया। समझे? आ धन आ में मैंने दो उदाहरण आपको समझाए। अब हम बात करते हैं बड़ा आ धन बड़ा आ की। इसमें पहला उदाहरण देखिए, पहला उदाहरण लिखा है देवधन आलय। यहां पर आ है और इसका मेल जो है बड़ा आ के साथ हो रहा, तो मैंने बताया क्या छोटे बड़े मार करेंगे तो बड़ा ही जीतेगा, तो यहां पर फिर से बड़ा जीत गया, देवधन आलय जो है देवालय हो गया। देखो भैया, यहां संधि को समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि संधि विच्छेद तभी आएगा जब आप संधि सीख पाओगे, क्योंकि बनाना मुश्किल होता है, तोड़ना नहीं। जब यहां बनाना सीखोगे, बनाने में हमेशा वक्त लगता है। यहां अच्छे से पहले अपने आप को बनाओ, इसको बनाना सीखो कि संधि कैसे बनती है, उसके बाद तोड़ना अपने आप जानोगे। तोड़ना आसान होता है, लेकिन सबसे ज्यादा गलतियां लोग तोड़ने में ही करते हैं क्योंकि वो बनाना नहीं जानते हैं। इसीलिए सबसे पहले निर्माण जानिए, उसके बाद विध्वंस की बारी आती है। यहां देखिए देवधन आलय मिलके क्या बन गया? देवालय बन गया। और यहां पर जो मात्रा थी भैया, ये बड़े भाई यहां पर आ गए। अगला देखो दूसरा उदाहरण, इसका दूसरा उदाहरण लिखा है नवधन आगत, फिर से वही मेल, छोटा आ का मेल बड़ा आ से। अब मैंने फिर से क्या बोला, यहां नव लिखा, यहां आगत लिखा, दोनों का मेल करा दो भैया तो नवागत शब्द का निर्माण होगा। समझ गए एकदम अच्छे से, मतलब दिमाग पर जोर नहीं डालना है, क्योंकि उसके लिए मैंने आपको ऐसी ऐसी चीजें तैयार की हैं कि कहीं भी आपको भटकाव की आवश्यकता नहीं। मैंने बताया ना कि यहां हिंदी वर्णमाला पढ़ लिए तो कभी भी जिंदगी में नहीं भूलोगे। दूसरी बात, अगला उदाहरण देखो, बड़ा आ का मेल जब आ से होगा तो फिर से आप बड़े भाई छोटे भाई से लड़ रहे तो कौन जीतेगा? बड़ा भाई, जाहिर सी बात है। बड़ा भाई छोटे भाई से लड़े या छोटा भाई बड़े भाई से लड़े तो जीतेगा कौन? बड़ा भाई। परीक्षा धनार्थी, यहां पर प्रथम जो आपका शब्द है अंतिम वर्ण का निर्माण देखिए बड़ा आ है, और दूसरे शब्द का प्रथम वर्ण देख लो भैया आ है, दोनों का निर्माण कराओगे परीक्षार्थी शब्द बनेगा। परीक्षा धनार्थी बराबर बनता है परीक्षार्थी, दोनों के उच्चारण में विकार मिल गया। सीमा धन अंत, जितने उदाहरण मैं बता रहा हूं, दूसरी बात ये सभी किसी ना किसी परीक्षाओं में पूछे गए हैं, इसी वजह से मैंने सभी उदाहरणों को ढूंढा है और जो किसी ना किसी परीक्षा में आया है इसलिए उन सभी को मैंने पूरा व्यवस्थित किया है नोट्स में कि आपको यह भी ना लगे कि अच्छा प्रीवियस ईयर में क्या पूछा गया था, सारे उदाहरण वही हैं जो कहीं ना कहीं आए हैं, इस वजह से नोट्स बहुत जरूरी है, समझ गए ना। चलो दूसरा देखो, सीमाधन अंत, ये दोनों मिला के क्या बनेगा, सीमांत का निर्माण करता, और बड़े भाई फिर से छोटे भाई को पटक दिए। अगली बात देख लो, ये तो बड़ा आ का मेल आ के साथ था, यहां बड़ा आ का मेल बड़ा आ के साथ है, तो यहां किसका निर्माण होगा, फिर से आप बड़े भाई बड़े भाई लड़ गए तो जाहिर सी बात है, ठीक है, मान मनौवत होगी दोनों में, और दोनों में से फिर से कौन जीतेगा, बड़े भाई तो बड़े भाई, ठीक है, छोटे मियां तो बड़े मियां। देखा है नहीं पिक्चर, नहीं देखो तो देख डालो भैया, ठीक, पिक्चर उच्चर भी देखो जरूरी है। अब ये नहीं कि हर दिन थिएटर में बैठ जाओ गुरुजी ने कह दिया तो, आराम से देखो, कभी कभार देखो। देखो जैसे महाधन आत्मा, अब यहां बड़ा भाई और बड़ा भाई दोनों का टकराव हो रहा, तो फिर कोई भी जीते, दोनों तो बड़े भाई हैं। अब कौन जीता, छोटे वाले से पूछा जाएगा कौन जीता तुम्हारे यहां मामले में, तो कहेगा बड़के भैया जीत गए, ठीक है। तो यहां कौन, महाधन आत्मा महात्मा बन गया, समझ गए। यहां पर जो आपका जो है वो लगा, कौन सी मात्रा लगी, बड़ा की मात्रा आई, क्योंकि ये दोनों बड़े भाई थे तो दोनों का सम्मान करना है। अगली की चीज क्या है, विद्याधन आलय। अब यहां पर फिर से दोनों बड़े भाइयों का जो है टकराव हो गया, और जब टकराव होगा तो फिर से इनको क्या करना पड़ेगा, दोनों का सम्मान करना है हमें, इसलिए विद्याधन आलय विद्यालय का निर्माण हो गया। तो ये मैंने आ में चार जो है विभाजन किए। अब देखो जो मैंने दूसरा शब्द आपको बताया था, ठीक है, ई वाले में विभाजन पढ़ लो। पहला मेल मैं करवा रहा हूं। अब यहां दूसरे टर्म पर याद करो जो छह मैंने डिवाइड किए थे, याद है ना, दिमाग में वो बनाए रखना, वो एकदम रामबाण है। अगर छह वो डिफरेंशिएशन, छह विभेद आपको दिमाग में बने हैं तो कभी भी संधि गलत करके नहीं आओगे। दूसरी चीज, ई धन ई का मेल कराओ तो यहां पर फिर से अब छोटे छोटे भाई लड़ रहे हैं तो बड़ा भाई पहुंचेगा, एक झापड़ लगाएगा, ए चलो हटो। प्रभाव किसका आया, बड़े का, क्योंकि बड़े ने पीट दिया, दोनों शांत। अब छोटे छोटे भाई यहां लड़े तो बड़ा भाई पहुंचा और पीट के साथ कराया, बड़ी की मात्रा आ गई। देखो अति धन यू भैया आया है, ध्यान रखना, मैं जितनी बार बोल रहा हूं कि हर एक उदाहरण किसी ना किसी जो है परीक्षा में पूछा गया है। अति धन यू बराबर अतियु का निर्माण करेगा। यहां बड़ी की मात्रा आ गई, यहां छोटी की मात्रा थी, यहां भी छोटी की थी, लेकिन दोनों का जब मेल हुआ तो यहां बड़ी की मात्रा आ गई। दूसरा देख लो, कवि धन इंद्र, यहां पर फिर से छोटी की मात्रा, यहां भी छोटी की मात्रा, दोनों का जब मेल हुआ तो इस पर बड़ी की मात्रा, कवींद्र बना, ठीक है, कवि धन इंद्र, कवींद्र का निर्माण हुआ। अब छोटे भाई बड़े भाई से लड़ गए, यहां पर देखो छोटे भाई बड़े भाई से लड़ गए तो बड़ा भाई फिर से दो लगाएगा और बैठा देगा, समझ गए ना। बड़ा भाई क्या करेगा, दो थप्पड़ मारेगा, बैठा देगा, यानी बड़ा फिर से प्रभावी हो गया। उदाहरण देख लो, गिरी, गिरी में अंतिम वर्ण क्या है, छोटी, और ईश में प्रथम वर्ण बड़ी, दोनों का निर्माण होके बन गया गिरीश।
परि धन इच्छा, जो देने के लिए तैयारी कर रहे हो, परि धन इच्छा बराबर परीक्षा का निर्माण होता है। तो समझ गए, यहां पर ई के दो विभेद पढ़े, अभी दो बाकी है। अगला देख लो, इसमें अगला जो आपके सामने दिया है वह कौन सा है। अब बड़े भाई छोटे भाई से लड़ने जा रहे हैं। अब तब भी बात है, बड़े भाई के करीब जैसे छोटे भाई पहुंचेंगे तो बड़ा एक थप्पड़ फिर से मारेगा, चल बैठ। अब यहां क्या हुआ, मही धन इंद्र बराबर महींद्र बना। इस मही में देखिए अंतिम वर्ण बड़ा जो है बड़ी ई की है, अंतिम वर्ण की जो मात्रा है बड़ी ई की है, और इसमें प्रथम वर्ण आपका छोटी ई है, दोनों का मेल हुआ तो महेंद्र बन गया। योगी धन इंद्र योगींद्र बन गया, क्योंकि इसमें भी क्या है, बड़ा भाई आपका बड़ा भाई, ठीक है। अब बड़े मियां तो बड़े मियां, यहां पर देखो दोनों बड़े भाई लड़ गए, तो फिर से मैंने बताया ना कि दोनों का हमें सम्मान करना है, तो यहां मात्रा किसकी, बड़ी की कह दिया गया कि भैया आप भी खुश रहे आप भी खुश रहे। तो इसमें रजनी धन ईस का निर्माण आप जो है मेल मैंने करवाया, इसमें बड़ी ई की मात्रा है और इसमें प्रथम वर्ण बड़ी ई है, और दोनों के निर्माण से रजनीश बन गया। अब अलग अलग बोलो रजनी ईस, लेकिन दोनों का मेल करा दो तो रजनीश बोलोगे। ऐसे ये है योगी धन ईश्वर, योगीश्वर बन गए, ठीक है। चलो भैया, तो ये ई वाले हो गए। अब आप ऊ की मात्राओं को लेकर देखिए, यहां पर दोनों छोटे भाई लड़ गए तो बड़े भाई मिलके एक थप्पड़ लगाते हैं और शांत करा देते। भानुधन उदय, इसका जो है अंतिम वर्ण छोटा ऊ है, इसका प्रथम वर्ण छोटा ऊ है, दोनों का निर्माण हुआ तो भानुदय बन गया, ठीक है। यानी ऊ धन ऊ का जो निर्माण हुआ ये बड़ा ऊ की मात्रा बना दी। विधि धन उदय, ये विधुदय बना दिया, बड़ा ऊ की मात्रा यहां पर लग गई। ऐसे ये समझो छोटे भाई बड़े भाई से लड़ने पहुंच गए, यहां वो बड़ा ऊ के साथ मेल हो गया तो बड़े भाई ने उठा के पटक दिया और यहां बड़े ऊ की मात्रा जो है विजयी घोषित हो गई। कैसे? लघु धन ऊर्मी, इसमें प्रथम वर्ण देखिए, प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण छोटा ऊ है और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण आपका बड़ा ऊ है, तो प्रथम और छोटे और बड़े लड़े तो बड़े का प्रभाव आ गया, यानी लघु धन ऊर्मी बराबर लघुर्मी होगा। दूसरा है धातु धन ऊष्मा, ठीक है, धातु धन ऊष्मा मिलके क्या निर्माण करेगा, धातुष्मा का निर्माण करेगा। ऐसे अब अगली चीज, अब बड़े भाई की खोपड़ी सनक गई और वो छोटे से लड़ने पहुंच गए। अब बताओ क्या होगा? जाहिर सी बात है बड़ा लड़े लड़ने जाएगा तब भी बड़ा पीट के आएगा। तो यहां फिर से वधु धन उत्सव, ठीक है, यहां पर प्रथम वर्ण का जो है, प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण क्या है, वह बड़ा ऊ है और ये छोटा ऊ है, दोनों का मेल करा दो वधुत्सव बन जाएगा। ऐसे भूधन उत्सर्ग, ये, ये क्या बनेगा, भूतसर्ग का निर्माण करेगा। ऐसे बड़ा भाई बड़े भाई लड़ गए तो फिर से मैंने कहा मान सम्मान रख लो भैया, तो भूधन उष्मा, इसमें क्या है वर्ण आपका बड़ा ऊ और प्रथम वर्ण इसका बड़ा ऊ, दोनों का मेल करा दो तो भूष्मा बनेगा। भूधन ऊर्जा, भूर्जा का निर्माण करेगा। तो हमने दोनों कैटेगरी इसकी देख ली।
ठीक है, प्रथम द्वितीय देख लिया, अब तीसरा हमारा बाकी है री धन री का मेल होना है। ठीक है, अब री का मेल री से करा दो तो यहां जैसे मातृ, इसका अंतिम वर्ण देखिए री है और धन ऋणम, तो री का मेल री से हो गया तो मातृ धन ऋणम मिलके मातृणम बन गया। ठीक है, अब इसका री धन री का मेल री ही रह जाता है, इसमें तो बड़ी री छोटी री तो लगा नहीं सकते। ठीक है, कि री री रे रे ये सब नहीं आएगा भैया, या मातृ धन ऋणम प्रीति धन ऋणम पितृणम बन जाएगा। तो पहला संधि दीर्घ संधि पहले दूसरे तीसरे पर काबिज हुई, अभी हमें मेल चौथा पांचवा छठा का बाकी रह गया। याद करिए जो ब्रैकेट में मैंने बताया था वो आपकी कुंजी है, उस कुंजी को कभी मत रखना, समझ गए। चलो दूसरी संधि का भेद पर आ जाते हैं, क्योंकि अब हमें पहले दूसरे तीसरे का तो मेल कर लिया, चौथा पांचवा छठा भी बाकी है, तो अभी भी समान स्वर स्वरों का मेल होना है, इस वजह से कुछ ना कुछ तो चीजें हमें लेकर चलेंगी। गुण संधि की बात आती है, पहला तो दीर्घ हो गया, दीर्घ का मतलब बड़े भाई, अब गुण का मतलब क्या है, बड़े भाइयों में गुण भी होता है। ठीक है, छोटे भाई में भी गुण होगा, ऐसा तो है नहीं सब नालायक निकल गए, कुछ ना कुछ गुण होगा। देखो वो गुण क्या है, वो ये कहता है कि जब आ अथवा बड़ा आ का मेल किससे, ई अथवा बड़ी ई से, उ अथवा बड़ा उ से या री से होता है, यानी फर्स्ट का मेल किससे कराओगे, सेकंड से करा दो, थर्ड से करा दो या फोर्थ से करा दो। फर्स्ट का मेल सेकंड से कराओ या फर्स्ट का मेल थर्ड से कराओ या फर्स्ट का मेल फोर्थ से कराओ। ठीक है, तो वहां पर क्या होगा, क्रमशः इन दोनों के स्थान पर निम्न परिवर्तन होते हैं। कौन सा, अगर आ या आ का मेल ई या ई से हो गया, यानी एक और दो का मेल हो रहा, तो एक ही मात्रा आएगी। समझे कुछ? तीन का फर्स्ट, इसको मैं ऐसा भी लिख सकता था कि वन प्लस टू का मेल कराओगे तो थ्री का ए यहां आएगा। अब इक्वेशन आप समझो, अगर इक्वेशन को पढ़ने वाले हो तो इक्वेशन के हिसाब से समझ लो यहां व्याकरण क्या है, और अगर हिंदी को पढ़ने वाले हो तो हिंदी के हिसाब से समझ लो व्याकरण का। इसलिए मैंने दोनों चीजें लिख दी। अगर आप वैज्ञानिक जो है विज्ञान के विद्यार्थी हैं तब भी आपके लिए हिंदी यहां आसान है, और अगर आप किसी और क्षेत्र से हैं तब भी हिंदी यहां आसान है, जैसी मर्जी वैसी पढ़ लो। ठीक है, चलो भैया गुण संधि समझ गए कि यहां पर अभी तक मात्रा देख रहे थे, समान स्वर वर्णों में मात्रा बड़े भाई की आती थी, लेकिन अब मामला बदल बदल गया। अब मामला क्या है कि अगर आ, आ का मेल उ, उ, ई, या फिर ए, जो है री से कराओगे तो मात्रा एक डंडे की लगेगी। किसकी? एक डंडे की। वैसे मान लो कोई शब्द दिया, आपसे पूछा निम्न में कौन सी मात्रा है, निम्न में कौन सी संधि है, अगर मात्रा एक दिन जो है खड़ी पाई की लग गई तो आंख बंद करके ही बच्चा मार देना क्या कि गुरुजी ने बताया था गुण संधि है। ठीक है, बाकी तो सब सही होगा क्योंकि गुरुजी है। दूसरे की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा क्या है, दूसरी चीज को ध्यान दे भैया, अब मैंने बता दिया तो अब हमें उदाहरण भी तो बताना पड़ेगा, नहीं तो कहोगे गुरुजी क्या किए, गोली दे गए। कक्षा बारह में जब हम पढ़ते थे, ठीक है, तो हमारे गुरुजी जैसे ही कोचिंग पहुंचे और गुरुजी जिस दिन कोचिंग बंद कर दें, पहुंच के पता लगे कि गुरुजी आज नहीं पढ़ाएंगे, बस उधर से एक ही शब्द चलता था, गुरुजी गोली दे दिए। ठीक है, और आप लोग क्या इस्तेमाल करते थे, गुरुजी टोपी पहना दिए। चलो हम टोपी नहीं पहनाएंगे, यहां पर ध्यान दो। अगला शब्द, अगला शब्द यह है बच्चा कि अगर आ का मेल ओ से हो तो ओ की मात्रा लगेगी, यानी पहले और तीसरे का मेल अगर करा रहे हो तो एक चीज दिमाग में रख लो, अगर आप वैयाकरण जो है विज्ञान विद्यार्थी हैं तो एक इक्वेशन दिमाग में रख लो, one plus three equals to four A. समझ गए? गणित के विद्यार्थी हो, विज्ञान के विज्ञान के हो तो ये केमिकल रिएक्शन है, और गणित के हो तो ये क्या है, एक धन तीन मिलके चार बनता है ना, एक धन तीन मिलके क्या बनता है, चार ही तो बनता है, वही लिखा है, आगे कुछ नहीं। अब जैसा समझना चाहो आपकी मर्जी। अब वन प्लस फोर मिलके क्या बनता है, अर बनता है। अब ये भी मैंने बताया, अब जैसा मर्जी वैसा लिख लो। जब कॉपी में अपने लिखना, जब इस नोट्स को प्राप्त करना, प्रिंट कराना, तो हर एक के सामने जैसा मैं बोल रहा हूं वैसे लिख लेना, दिमाग में वैसे ही फीड हो जाएगा, कभी भी गलती नहीं करोगे। ठीक है, आ धन आ का मेल री से करा दो तो शब्द के उच्चारण में अर की, की क्या होती है, ध्वनि निकलती है। तो इसमें तीनों चीजें हो गई। उदाहरण समझ लो, सब कुछ क्लियर। पहला उदाहरण से मैं शुरुआत कर रहा हूं बहुत ही बढ़िया से, ठीक है। पहली चीज मैं आपके सामने ला रहा हूं आ और ई का मेल। फर्स्ट और सेकंड में देखते हैं क्या निकलता है। आ ई का मेल होगा तो एक ही मात्रा आएगी। देवधन इंद्र, पहले शब्द का अंतिम वर्ण आ है और दूसरे शब्द का प्रथम वर्ण ई है। देवधन इंद्र का निर्माण करोगे तो देवेंद्र बनेगा। मैंने फिर से बताया, हर एक उदाहरण किसी ना किसी परीक्षा में पूछा गया है। दूसरी बात, बालुधन इंदु बालेंदु बनेगा। ठीक है, जैसे यहां बाल बोलोगे तो अंतिम वर्ण आ है और इंदु बोलोगे तो प्रथम वर्ण ई है। बाल धन इंदु बना, दोनों का मेल करा दीजिए, बालेंदु बन जाएगा। दूसरा समझ लो, आ का मेल बड़ी से कराओ तब भी मात्रा एक ही आएगी, सिंगल डंडा। यहां देखो सिंगल डंडा लगा है, सिंगल डंडा लगा है, ठीक है, समझ जाओ क्या है, गुण संधि है। दूसरा, सुर धन ईस का मेल करा दो भैया, सुर और धन ईस का मेल कराओ, ठीक है, तो इससे जिस शब्द का निर्माण होगा वह बनेगा आपका सुरेश। ठीक है, एक डंडा लगा हुआ है। अगली चीज, परम धन ईश्वर का मेल करवा दो तो परम में अंतिम वर्ण क्या है, आ है। ईश्वर में प्रथम वर्ण क्या है, बड़ी ई है। आ और बड़ी ई का मेल होगा तो एक ही मात्रा आएगी और परम धन ईश्वर का निर्माण होके परमेश्वर के हम चरण में पहुंच जाएंगे। चरण में नहीं, शरण में पहुंचना है। दूसरी बात, ठीक है, जैसे इस समय आप लोग मेरी शरण में हैं, तो मैं आपके हर एक चीजों का ध्यान रखना हूं कि अगर आप आज तक संधि व्याकरण जो है व्याकरण को नहीं समझ पाए हो तो कैसे व्याकरण को समझते हैं। भाषा इसलिए मैं आसान कर रहा हूं, आपके अनुसार कर रहा हूं कि आपको सब कुछ चीजें बहुत ढंग से समझ में आए। ठीक है, ध्यान दीजिए, एकदम वही चीजें हैं जैसे बाल जीवन घुट्टी पी जाती है, छोटे थे तो पिए होगे ना, एकदम उसी फार्मूले पर मैं बताता हूं हर एक चीजें, तो याद रखना है बहुत बढ़िया से। देखो, बड़ा का मेल ई के साथ करा दो तो क्या मिलेगा, ए मिलेगा। जैसे महाधन इंद्र का मैंने मेल करवाया, अब महा शब्द में अंतिम वर्ण बड़ा है, इंद्र में अंतिम शब्द क्या है, ई है। महाधन इंद्र मिलके महेंद्र का निर्माण होगा। यहां पर एक सिंगल मात्रा दिख गई। अब आपको ध्यान आएगा, पूछ ले महेंद्र में कौन सी संधि है, तो कहोगे गुरुजी ने बताया था कि जहां पर एक डंडा मिले तो गुण संधि है, मार देना खट से वहीं, क्योंकि गुरुजी ने कहा है। दूसरी चीज, रसनाधन इंद्र क्या बनेगा, रसनेन्द्र बनेगा। यहां फिर से एक पाई की मात्रा मिल गई, और जहां एक खड़ी पाई की मात्रा मिल जाए फिर से याद कर लो गुरुजी ने कहा था। अगली बात भैया, बड़ा का मेल बड़ी ई से करा दो तब भी क्या होगा, एक ही मात्रा आएगी। जैसे रमा धन ईस, अब रमा में अंतिम वर्ण क्या है, जब हम बोले रमा तो आ की मात्रा निकली मुंह से, दूसरा हमने बोला ईस तो बड़ी ई की मात्रा निकली, और रमा धन ईस का मेल कराओगे तो बन जाएगा रमेश। अब यहां पर फिर से एक खड़ी पाई डंडा मिल गई, पूछ ले कौन सी संधि है, फिर से कहोगे गुरुजी ने बताया था। समझ गए, बहुत बढ़िया, आप लोग बहुत अच्छे से समझ रहे हैं, ये चीज अच्छी लगी मुझे भी। राका धन ईस राकेश, ठीक है। देखो लेक्चर जैसे देख रहे हो, जैसे समझ में आ रहा है वैसे ही कमेंट में जरूर बताना कि कैसे समझ में आ रहा है। राका धन ईश राकेश का निर्माण करेगा। अब राका देखा होगा ना, एक पिक्चर बहुत पहले आई थी, आप लोग देखे हो कि नहीं, जीने नहीं दूंगा, याद है नहीं? हमको याद है, हमने देखी थी, उसमें राका नाम आया था, ठीक है। अब देखो हमें याद है, इसीलिए कहता हूं पिक्चर देखा करो, ठीक है। फिर से वही बात, ऐसा मत कहना गुरुजी ने कहा था तो अब घर वाले पैसा दे रहे तो हम पिक्चर ही देखेंगे। देखो ध्यान दो, आधन ऊ का मेल ओ का निर्माण करेगा। अब वन प्लस तीन पर हम लोग पहुंच गए, तो वन प्लस तीन में मैंने कुछ और बताया था, याद है? नहीं याद है, भूल गए, कोई दिक्कत नहीं। देखो यहां तो हम ही, सूर्य धन उदय का मेल करा दो भैया, सूर्य बोलोगे अंतिम वर्ण क्या बोलते हो, आ, और जब उदय बोलते हो प्रथम शब्द, इस दूसरे शब्द का प्रथम वर्ण उ है, और सूर्य धन उदय मिलके आ धन उ मिलके किसका निर्माण कराएगा, ओ। और वैसे उच्चारित कर लो, मैंने संयुक्त स्वर में आपको समझाया था कि ए ऐ ओ औ क्यों बनते, क्योंकि आ और उ का मेल क्या होगा, औ, तो ओ बोलते, समझ गए। इसी वजह से यहां मात्रा ऐसी आती, सूर्य धन उदय दोनों का निर्माण होगा तो नया शब्द जो बनेगा वह सूर्योदय होगा, समझ गए।
बहुत बढ़िया। चंद्रधन उदय, चंद्रोदय बनेगा। ये दोनों उदाहरण पूछे गए हैं। अगला देख लो, आ का मेल बड़ा ऊ से हो जाए तो ओ का निर्माण होता है। जल धन ऊर्मी, जलोर्मी बनेगा। जल धन ऊर्मि जलोर्मी बन जाएगा। सारे लोग इसीलिए कंफ्यूज रहते हैं। मैंने जितने बच्चों को देखा है उन बच्चों में यही समस्या होती है कि एक उदाहरण उन्होंने कहीं से पढ़ लिया कि गुण संधि का यह उदाहरण होता है, किसी ने लाके उनसे दूसरा उदाहरण पूछ लिया, बस चारों खाने चित पहुंच गए। गुरुजी इसका बताइए जरा, हमको नहीं आता। भैया जब पढ़ रहे हो तो ऐसे पढ़ो, पढ़ो ऐसे जैसे सदा जीना है, गांधी जी कहते थे, ठीक है, पढ़ो ऐसे जैसे सदा जीना है, तो हमेशा उस हिसाब से पढ़ो, इसीलिए मैं इस हिसाब से पढ़ाता हूं। देख, अगला देख लो, बड़ा आ का मेल जो है ऊ से कराओ तो यहां निर्माण किसका होता है, ओ का। महाधन उत्सव, इन दोनों का मेल करा दो तो यहां बड़ा आ है और यहां ऊ है, दोनों का मेल होगा तो महोत्सव बनेगा। यथाधन उचित, इन दोनों का मेल कराओगे तो यथोचित बन जाएगा। मैं फिर से कह रहा हूं, ये जितने भी उदाहरण हैं ये किसी ना किसी परीक्षा में आपके जरूर आए हैं। अगली चीज, बड़ा का मेल ओ से करा दो भैया तो गंगा धन ऊर्मी, गंगा में अंतिम वर्ण क्या है, बड़ा है, और ऊर्मी में प्रथम वर्ण आपका ऊ है, तो इन दोनों का निर्माण होगा तो गंगोर्मी शब्द बनेगा। महाधन ऊर्जा, दोनों का निर्माण करा दो, क्या बड़ा, यहां पर बड़ा ऊ, दोनों का निर्माण करा दो, बन गया ओ, तो महाधन ऊर्जा से निर्माण बनेगा महोर्जा। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे से आप लोग समझ रहे हैं। अगले उदाहरण की ओर बढ़ते हैं जिसमें छोटे आ का मेल री से कराएंगे तो यहां अर बनेगा। अब चाहे बड़े आ का मेल री से कराओगे तब भी अर ही बनना है। तो अगले उदाहरण की ओर बढ़ते हैं। जैसे सबसे पहला उदाहरण, अब कहोगे गुरुजी ये सब आया है, मैं फिर से वही कह रहा हूं बच्चा कि जितनी चीजें मैं यहां बता रहा हूं, जितने उदाहरण सब एक परीक्षा में आए हैं, इनको इसीलिए इसी अनुसार मैंने रखा है कि जैसे जैसे पढ़ते जाओगे तो लगेगा सही गुरुजी की बूटी है। देखो सप्तधन ऋषि, ठीक है, आ का मेल री के साथ हो रहा तो इन दोनों का निर्माण होगा तो सप्तर्षि बनेगा। अब इन दोनों का उच्चारण करिए, सप्तधन ऋषि अलग अलग था, अब दोनों का मेल बोलिए सप्तर्षि, अर आया आ गया, यही चीजें होता है इन मेल में। ब्रह्मधन ऋषि, ब्रह्मर्षि, अरा मिल गया फिर से। अगला उदाहरण देख लो, महाधन ऋषि जैसा लिखा है, अब इन दोनों का मेल होगा तो महर्षि शब्द का निर्माण होगा। बहुत बढ़िया, आपने उच्चारण किया और आप समझ गए। तो हमने सभी परिभाषाओं को देख लिया, ठीक है, पहले का मेल दूसरे तीसरे चौथे के साथ करके हमने देख लिया और सारे उदाहरण को समझ गए। अब हम बढ़ते हैं तीसरे संधि के भेद में स्वर की, वह संधि है आपकी वृद्धि संधि। ठीक है, वृद्धि का मतलब बढ़ जाना, आपके पास कुछ वृद्धि हो गई। याद करिए दीर्घ में बड़े भाई की मात्रा, जब आपकी गुण आई तो एक खड़ी पाई की मात्रा, अब वृद्धि आ गई, वृद्धि रेची, इसका संस्कृत व्याकरण में भी सूत्र होता है। मतलब क्या हो गया समझो, जहां पर आ अथवा बड़ा आ का मेल यानी पहले का मेल, याद है ना फार्मूला, भूलना मत। जहां पर पहले का मेल किससे होगा, ए अथवा ऐ से या ओ अथवा ओ से होगा, वहां पर क्रमशः इनके स्थान पर ए और अ हो जाता है। अब जहां पर भी ऐसे शब्द मिले जिनमें दो खड़ी पाई की मात्रा लगी है, आंख बंद करके मार दो कि वृद्धि संधि है, क्योंकि गुरुजी ने बताया था। समझ गए? बहुत बढ़िया, आप लोग समझते अच्छा है, यह चीज अच्छी लगी। देखो आ धन आ और बड़ा का मेल कराना है किसके साथ, ए और ए के साथ, यानी पहले और पांचवें का मेल कराओगे तो वहां पर फाइव का वी मिलेगा। अगली चीज, आ धन आ का मेल ओ और औ के साथ कराओगे, यानी पहले और छठे का मेल कराओगे तो यहां सिक्स का बी मिलेगा। लिख लो, जैसे समझ सकते हो गणित में, जैसे समझ सकते हो विज्ञान में, वैसे ही समझ लो इसको और लिख लो। ठीक है, समझ गए? बहुत बढ़िया से समझ रहे हो आप लोग। आगे बढ़ लेते हैं। अगला शब्द क्या है, चलो उदाहरण देख लो कि वृद्धि संधि में उदाहरण क्या है। आ धन ए का मेल ए होता है, अभी मैंने बताया है। उदाहरण देखो पहला, तत्र धन एव, फिर से बोल रहा हूं, ये सभी उदाहरण आपके किसी ना किसी परीक्षा में आए हैं, इसीलिए तत्र धन एव क्या बनता है, तत्र यहां जब बोलोगे तो आ शब्द होगा, एव बोलोगे तो ए शब्द आता है, और इन दोनों का मेल होके तत्रैव बनता है। समझ गए? बहुत बढ़िया। एक धन एक, इन दोनों का निर्माण करा दो तो आ का मेल ए के साथ हो रहा और एक धन एक मिलके एक एक शब्द बनेगा। समझ गए? बहुत बढ़िया। दूसरा उदाहरण समझ लो, आ धन ए का मेल ए होता है, फिर से मैं बता रहा हूं, इसमें उदाहरण देख लो, जैसे सदा धन एव, सदा यहां पर आ की मात्रा है, यहां ए की मात्रा है प्रथम वर्ण में, इन दोनों का मेल होगा तो क्या बनेगा, सदा धन एव मिलके सदैव शब्द का निर्माण करेगा। बहुत बढ़िया। दूसरा शब्द आपके सामने है उदाहरण, तथा धनेव, और इन दोनों का निर्माण जो होगा वह तथैव का निर्माण करेगा। बहुत बढ़िया से समझ रहे हैं आप लोग। अगला शब्द देखो, आ का मेल ऐ के साथ करा दे तो यहां ऐ बनता है। जैसे मत धन ऐ के, मत धन ऐ की जब आप मेल कराओगे तो इन दोनों के शब्दों से मतैक के शब्द का निर्माण होगा। ऐसे अगला है, आ का मेल ऐ के साथ कराएं तब भी ऐ की मात्रा लगेगी। जैसे महाधन ऐश्वर्य, अब महाधन ऐश्वर्य का जब दोनों का मेल होगा तो यहां महेश्वर्य शब्द का निर्माण होगा। अगली चीज है आधन ओ का मेल, तो यहां औ का निर्माण होगा। ठीक है, वन धन औषधि, अब दूसरे टर्म पर हम लोग आ गए, यहां औ आने लगा। अभी तक हमने ऐ की मात्राओं के बारे में समस्त परिचर्चा कर ली। अब आ का मेल ओ के साथ होने जा रहा, वन का मेल सिक्स के साथ होने जा रहा। ठीक है, तो यहां पर, पर क्या मिलेगा, सिक्स का भी रिजल्ट मिलेगा। मैंने बताया था ना, वन धन औषधि, इन दोनों का मेल कराओगे तो आपको क्या मिलेगा, वनौषधि मिलेगा। जवाब जो मिलेगा वह वनौषधि का जवाब होगा। दूसरा, आ का मेल औ के साथ कराओगे तब भी औ की मात्रा आएगी। जैसे परम धन औषध लिखा है तो यह बन जाएगा परमौषध। इन दोनों का निर्माण होके क्या बनेगा, परमौषध बन जाएगा। अगली परिभाषा देख लीजिए। ठीक है, अन्य जो चीजें हैं, दो संधियों के प्रकार और पढ़े उनको देख लेते। अगला है जैसे जल धन ओक, इन दोनों का निर्माण कराओगे तो जलोक शब्द बनेगा। वन धन औषध का जो है जब आप मेल कराओगे तो यह वनौषध का निर्माण होगा। चलिए अब दूसरा देख लो इसमें उदाहरण, आधन औ का मेल क्या बनेगा, महाधन औषध। महाधन औषध का मेल कराएंगे तो यह महोषध का निर्माण करेगा। ठीक है, यानी औ की मात्रा जहां पर भी मैंने बताया कि वृद्धि संधि आ गई, शब्द में दो खड़ी मात्रा मिल गई, वहीं पर मार दो कि गुरुजी ने बताया था वृद्धि संधि है। जहां एक खड़ी पाई की मात्रा मिल गई वहां ध्यान दे दो कि गुरुजी ने कहा था किसकी मात्रा है, एक खड़ी पाई की, तो गुण संधि है। बहुत बढ़िया। अगली संधि देख लो बच्चा, कौन सी है, चौथी, और चौथी का नाम है यण, और संस्कृत में फार्मूला है, इसका सूत्र है इको यणची। ठीक है, यानी ई का या बनता है, इको यणची, समझ गए ना। यण संधि में जब ई अथवा, अब क्या मैंने बताया था, फिर से दिमाग में ये इस फार्मूले को कभी मत भूलना बच्चा, यह बूटी है आप लोगों की, आदन आ, ठीक है, उ या बड़ा उ, ए ए, ठीक है, री यहां पर था, इसको याद रखना। मतलब यण संधि वाले में, ई को यणची वाले में, जब ई अथवा बड़ी ई का मेल उ, ई या बड़ी उ या बड़ा उ अथवा री का मेल इनसे भिन्न स्वरों से हो जाए, तब वहां पर ई का परिवर्तन या में, उ का परिवर्तन वा में और री का परिवर्तन रा में होता है। अगर समान स्वरों का मेल समान स्वर से नहीं होना है, यहां समान का मेल जब समान से था तब मैंने दीर्घ संधि समझाई थी। यहां पर अगर ई अथवा बड़ी ई का मेल, उ अथवा बड़ा उ का मेल, री का मेल, इनको छोड़कर इनके अलावा किसी स्वर से हो जाए, समझे, समझ गए होंगे।
अगर इनका मेल इनको छोड़कर इनके अलावा किसी से हो जाए तो वहां पर अगर ई का मेल हो रहा किसी और से तो या में परिवर्तन होगा, ऊ का मेल किसी और से हो रहा तो वा में परिवर्तन होगा, और री का मेल किसी में हो रहा तो रा में परिवर्तन होगा। बहुत बढ़िया। अब उदाहरण देख लो भैया, बस ये भी रामबाण समझ में आ जाएगा। पहला उदाहरण देखो, पहला उदाहरण कह रहा ई धन आ का मेल या होगा। जैसे अति धन अधिक मिलके क्या बनाएगा, अत्यधिक बनता है। ठीक है, ये जो है वर्तनी अशुद्धि में भी पूछता है, अत्याधिक नहीं अत्यधिक होता है, याद रखिएगा। दूसरा क्या है, वी धन अर्थ मिलके व्यर्थ का निर्माण करता है। यदि धन अप का निर्माण होगा तो यद्यपि शब्द बनता है। अब ई का मेल बड़ा आ से देखे तो यहां या पर जो है आ की मात्रा लगेगी, याद रखिएगा। इसीलिए यह संधि सबसे ज्यादा पूछता है संधि विच्छेद में, क्योंकि यहां गलती होने के चांस बहुत होते हैं। अब ई का मेल आ के साथ हुआ तो या पर बड़ा आ की मात्रा आ जाएगी, याद रखना। इति धन आदि दोनों का मेल होके इत्यादि बनेगा। ठीक है, ये इसलिए जरूरी है क्योंकि यहां पर मात्रा बड़ा आ की इसलिए नहीं आती है अत्याधिक पर, क्योंकि यहां आ की मात्रा नहीं होती है, लेकिन बड़ा आ की मात्रा होती है, इसलिए इति धन आदि इत्यादि शब्द बनेगा। अग्निधन आशय अग्नाशय का निर्माण करेगी। अब ई और उ का मेल देखे तो यहां पर जो है छोटा उ की मात्रा लगेगी, जैसे प्रतिधन उपकार। यहां पर प्रथम वर्ण का अंतिम शब्द, प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण ई है और दूसरे शब्द का प्रथम वर्ण उ है। अब ई का मेल उ से हुआ तो यहां पर क्या जो मात्रा आनी है उसको समझिए, क्योंकि यहां पर मात्रा उ की लगेगी तो प्रतिधन उपकार मिलके क्या बनेगा, प्रत्युपकार बन जाएगा बच्चा, इसको गलत मत करना। अगला क्या है, ई का मेल बड़ी जो है बड़ा ऊ से करवाओ तो या पर ऊ की मात्रा लग जाती है, जैसे नी धन यून क्या बन जाएगा, न्यून बन जाएगा। समझ गए ना, बहुत बढ़िया से समझ रहे हैं। अगला देख लो, ठीक है, अगली चीज आपके सामने क्या है, अगली चीज है, अगर ये तो मैंने बताया ही कि प्रतिधन उपकार मिलके प्रत्युपकार बनेगा, प्रतिधन यूष मिलके क्या बनेगा, प्रत्यूष शब्द बन जाएगा। बहुत बढ़िया। एक उदाहरण इसी का और देख लो, अभिधन उत्थान है, इसमें ई का मेल उ से फिर से हो रहा, तो मैंने क्या बताया, यहां पर आएगा लेकिन यहां पर छोटा ऊ की मात्रा आएगी, तो अभिधन उत्थान अभ्युत्थान बन गया। अब ई का मेल मैं ये ए से करवा रहा हूं तो ए का मेल होगा तो या तो होगा, लेकिन यहां पर ए की मात्रा आ जाएगी, जैसे प्रतिधन एक। ठीक है, अब यहां ध्यान दो, यहां ई का मेल ए से है इसलिए प्रतिधन एक मिलके प्रत्येक शब्द बनेगा। ऐसे ऊ का मेल आ से है, यहां वा बनेगा। जैसे अनुधन अ है, यहां पर प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण उ है और यहां प्रथम शब्द का प्रथम जो है द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण आ है, इन दोनों का मेल अन्वय का निर्माण करेगा।
अगला क्या है, ऊ का मेल ए से हो रहा तो वे बनेगा, अनुधन एषण अन्वेषण बनेगा। अगली चीज है ई का मेल ऐ से होगा तो या पर ऐ की मात्रा लग जाएगी, जैसे देवी धन ऐश्वर्य तो दैवेश्वर बनेगा, याद रखना। अगली चीज क्या है, ऊ का मेल आ से हो रहा, अगले कंडीशन पर पहुंच गए तो ऊ का केस में वा में परिवर्तन होता था, ठीक है, तो ऊ का जब वा में परिवर्तन होगा तो जैसे सुधन आगत स्वागत बनता है, मधुधन आचार्य मध्वाचार्य बनता है, ठीक है। तो इसमें समझ गए दोनों चीजों को। री का मेल जब आ से होगा तो ये रा का निर्माण होता है, जैसे पितृ धन अनुमति तो क्या बनेगा, पितृनुमत बन जाएगा। अब हम स्वर संधि की अंतिम भेद को पढ़ते हैं। अंतिम भेद आपका है अयादि संधि। इसको समझ ले, बहुत बार आता है बच्चा। चलिए, अयादि संधि में एक बात आपको हमेशा याद रखनी है कि जहां पर उच्चारण में क्या मिले, आए आए आओ आओ का उच्चारण मिल जाए, वहां हमेशा एक चीज याद रखना कि यहां पर अयादि संधि है, ठीक है। क्यों? क्योंकि गुरुजी ने बताया था। देखो अब गुरुजी ने क्या बताया है, यह बताया है कि जहां ए अथवा ए अथवा ओ या औ का मेल इनमें से किसी भिन्न स्वर से हो जाए, ठीक है, अगर भिन्न स्वर से हो गया तो वहां पर क्या होगा, ए का परिवर्तन ए में, ए का परिवर्तन आय में, ओ का परिवर्तन औ में और औ का परिवर्तन आओ में हो जाता है। तो मैंने बताया कि शब्द बोला और शब्द के उच्चारण में कहीं मिल गया अय आय औ आओ, चार को याद रख लो, अयादि कभी नहीं भूलोगे जिंदगी में। चलो उदाहरण देख लो और सब कुछ समझ जाओ। इसके बाद आप पांच भेद को, संधि के प्रकार को जीवन में भूलने वाले नहीं हैं। पहला उदाहरण, ए का मेल ऐ से कराया मैंने तो यहां ऐ बना, जैसे ने धन अयन नयन। आए हुए उदाहरण हैं सभी के सभी। मैं बोल रहा हूं कि पीडीएफ में ऐसा मैंने किया है कि आपको प्रीवियस ईयर के बारे में चिंता ना करनी पड़े कि गुरुजी आपने बताया तो अब प्रीवियस ईयर इसका कैसे ढूंढें, तो मैंने सब कुछ पीडीएफ में अरेंज कर दिया है। इसीलिए मैं बार बार कहता हूं कि पीडीएफ के लिए सब्सक्राइब सभी लोग कर लें, क्योंकि जितनी नोट्स आपको दी जा रही वह नोट्स अपने आप में आज के जो है वह यथास्थिति को देखकर बनाई जाती है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको सारी पुराने डाटा दिए जाएं, जो कुछ हम दे रहे हैं आपके लिए वह एक रामबाण। इसीलिए कहते हैं कि टीम बहुत बेस्ट है। जुड़ो एकदम मना स्थित से, एकदम आत्मा से आत्मा मिला लीजिए। चलो ठीक है, मिले सुर में सुर तुम्हारा याद है नहीं, यहां सुर नहीं, यहां हम मिला रहे हैं, बाद में मिलाना आप लोग। चलो अगला देखो, ए धन आ का मेल आय बनेगा, ठीक है, आय मिल गया, आय मिलना है कैसे देख लो, जब गए का मेल अन से करा दो क्या बनेगा, गायन, ठीक है। गौ का मेल अक से करा दो तो क्या बनेगा, गायक।
विधय का मेल अक से करा दो तो क्या बनेगा? चचा विधायक है उनके, जानते हो, विधायक बन जाता है। यहां पर विधय धन अक का मेल करा दो तो विधायक बन जाता है, ठीक है। और विधायक तो जानते ही हो, सब होते हैं, ठीक है। अगली चीज देख लो, ओ का मेल आ से होगा तो औ बनेगा। जैसे भो धन अति, ये धन का निशान है, जब भो धन अति का मेल कराओगे तो भवति बनेगा, और भो धन अन का मेल करा दिए भैया तो भवन का निर्माण हो जाएगा, ठीक है। भवन का निर्माण इतना जल्दी थोड़ी होता है। अगला क्या है, ओ का मेल आ से मिला ई से करा दो तो अभी बनी जाएगा, ठीक, आओ बनेगा, यहां अभी लिखा है, ठीक है। जैसे पोधन इत्र, ठीक है, अच्छा ओ का मेल तो यहां क्या बनेगा, पवित्र का निर्माण हो जाएगा। याद रखिएगा, ओ का मेल ई से कराओगे, ठीक है, तो आओ बनेगा। जैसे पोधन अन पवन, मैंने बताया ना, आए आए आओ आओ का अगर कहीं भी उच्चारण मिले तो समझ जाओ गुरुजी ने बताया था। अंतिम देख लो भैया, जब औ का मेल आ से कराएं तो किसकी मात्र जो है उच्चारण होगा, आओ का होगा। जैसे पौधन अक क्या बनेगा, पावक। धौधन अक क्या बनेगा, धावक। तो सारी चीजें हमने यहां पर समाप्त कर ली हैं। अब आपके लिए जरूरी क्या बनता है कि आपके लिए सबसे जरूरी यह बनता है बच्चा कि सारे लोग जो है क्या करना है, इसकी नोट्स प्राप्त करनी है। कल इसके बारे में अगले उस पर परिचर्चा होगी, व्यंजन क्या है, फिर हम लोग बात करेंगे विसर्ग क्या है। तो सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और ये जो प्लान तीन महीने वाला बता रहे हैं बार बार, इसको ले लो भैया, इसमें कुछ नहीं सोचना है। डेढ़ सौ रुपए में तो क्या आस्की कट जाती है, कौन सी जानते हो, हम नहीं बताएंगे। तो चैनल सब्सक्राइब करो, जैसा लगता है पढ़ाने का अंदाज सभी का, टीम क्या कैसे करती है आपके लिए, सबको लिखो, दोस्तों को बताओ, खूब शेयर करो, सब घर बैठे लॉकडाउन फोन करके बताओ कि पढ़ो वहां से, ठीक है, जहां से क्या हो सिलेक्शन हो। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, फिर मिलते हैं।